ओके, हेलो एवरीवन। तो सबसे पहली चीज, चैप्टर का नाम क्या है? motion. क्लास कौन सी है? नाइन्थ। चैप्टर का नंबर क्या है? एट। तो बच्चों सबसे पहली चीज ये है कि what is motion. सब लोगों को दिमाग में यही आता है कि what is motion. इसके पहले मैंने जो आपको लेक्चर दिया था उस लेक्चर में मैंने आपको बता दिया था कि motion क्या होता है। What is motion? Motion is nothing but the movement of any object with respect to another object. इसका एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताया था कि फॉर एग्जाम्पल अगर हमारी अर्थ मूव कर रही है तो अर्थ हमारे लिए मूव नहीं करती है, जो चाँद पर बैठे हैं, जो अर्थ से बाहर हैं, उन बच्चों के लिए या उन लोगों के लिए मूव करती है। लेकिन हाँ, जो बच्चे अर्थ के बाहर हैं, जो मार्स से आए हैं, जैसे आप लोग मार्स से आए हैं तो बधाई हो आपको। आप जब मार्स में जाएँगे तो आप अर्थ को देखना, बहुत अच्छी लगती है, बहुत तेज़ घूमती भी है, है ना। तो जो चक्कर लेती है वो कुछ समय में भी लेती है। तो ऐसा ही है कि जो अर्थ है वो किसी और के लिए तो motion कर रही है, लेकिन हमारे लिए अभी motion नहीं कर रही है। सेम, सेम चीज़ हमारे साथ यही होती है कि जब फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि कभी देखा होगा बस में आप जब जाते हो तो बस में ना आपको पेड़ जब देखते हो ना खेत में, तो आपको पेड़ हिलते हुए दिखते हैं। ऐसा लगता है पेड़ हिल रहे हैं। जब हमारी बस मूव करती है ना तो हमें ऐसा लगता है पेड़ हिल रहे हैं, लेकिन एक्चुअली होता ये नहीं है, होता आपकी बस का मूवमेंट है with respect to trees. So that is the reason why तुम अपने आप को सोचते हो कि तुम रेस्ट पे हो और सामने वाली चीज़ motion कर रही है। हालाँकि हम इसको लॉज ऑफ motion में भी और अच्छे से समझेंगे कि लॉज ऑफ motion क्या होता है। तो motion की डेफिनेशन लिखते हैं और इसके पहले मैंने टाइप्स की भी बता दिए थे, एक बार वो बता देंगे। तो डेफिनेशन क्या है बच्चों? The motion या the movement of, the movement of any object, the movement of any object with, with reference to another object. The movement of any object with respect, with respect to another object, with reference to another object is called motion. अरे यार तुम लोग क्वेश्चन मार्क वाले क्यों स्थिति में आ रहे हो, बताओ ना, सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ? The movement of any object with respect to another object is called motion. किसी ने प्लेयर्स मूवी देखी है? प्लेयर्स, अरे गोल्ड की चोरी करते हैं ना ट्रेन से, तो एक ट्रेन ऐसे जा रही होती है तो उन्हें कहते हैं भाई इसके सामने से एक और ट्रेन ले जाओ, तो ऐसे मत ले जाओ, उसके साथ चलाओ। जब उसके साथ चलाते हैं तो ऐसा, ऐसा महसूस होता है कि वो दोनों ट्रेन आपस में एक दूसरे के लिए motion नहीं कर रही। क्यों? क्योंकि उसकी भी उतनी स्पीड रहती है और उसकी भी उतनी स्पीड रहती है। लेकिन अगर अपोजिट में जाएँगे तो फिर लगेगा, फिर तो ऐसा लगेगा बहुत तेज निकल गया। तो motion of an object और movement of any object with respect to another object is called motion. अच्छा, motion कितने प्रकार के हैं जल्दी बताओ फटाफट। सबसे पहला तो हम लोगों को अभी जो पढ़ना है वो हमें पढ़ना है motion in a straight, motion in a straight line, यानी कभी motion होता है स्ट्रेट लाइन में, और इसी motion को हमने क्या नाम दिया था? रेक्टी, रेक्टिलीनियर motion. क्या कहा था उसको? Rectilinear motion. मेरे प्यारे बच्चों समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? दूसरा motion कौन सा था बताओ जल्दी। सर्कुलर। वेरी गुड यार, क्या बेहतरीन बच्चा है ये लड़का। सर्कुलर motion है। सर्कुलर motion का मतलब क्या होता है? जब कोई भी चीज motion कर रही हो इन अ सर्कल। <coughs> जैसे <coughs> ये सन है, थोड़ा बड़ा बना दो पुनीत सर, ठीक है, ये सन है और इस सन के चारों ओर चक्कर मान लो ये अर्थ लगा रही है, इसको हमने बोल दिया अर्थ और इसको हमने बोल दिया सन। तो सन के चारों ओर चक्कर अगर लगा रही है अर्थ तो उसको क्या बोलेंगे हम? Circular motion. लेकिन आपको बताऊँ एक चीज़ और सुन लो, ये ऐसा नहीं होता है। ये एक्चुअली में, ये एक्चुअली में ये सन है और ये कुछ इस तरह का होता है, इलेप्टिकल होता है। कैसा होता है? इलेप्टिकल। इसलिए मेरे को गलत मत लेना, मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर बना कि मान लो अगर ऐसा हो, लेकिन ये इलेप्टिकल होता है, सर्कुलर नहीं होता। ये सर्कुलर है जो मैंने एग्जाम्पल के तौर पे बनाया है। तीसरा क्या होता है बच्चों? To and fro motion. बहुत बढ़िया भाई, टू एंड फ्रो motion किसको करते हुए देखा तुमने? कुछ बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो क्या होता है, कुर्सी के नीचे हवा पैर लटका लेते हैं और खूब हिलाते हैं ऐसे। आदत होती है कुछ बच्चों की बार बार पैर हिलाने की, तो ऐसे पैर, यह देखो ये पैर लगा, लगा दिए, अरे ये पैर हिलाएँगे। तो ये जो motion हो रहा है, ये जो motion हो रहा है, इसको क्या बोलते हैं हम? टू एंड फ्रो motion. जैसे पेंडुलम करता है, इसको मिटा रहा हूँ बच्चों। जैसे ये एक ये है, फिर यहाँ से ये आया एक और यहाँ से आया ये, तो हमने गेंद को ऐसे बस झुला दिया, वो एक ऐसे वापस आई, फिर गई। तो जो एक ही पोजीशन पे बार बार जाकर वापस आ जाए, बार बार जाकर वापस आ जाए, ऐसे motion को क्या बोलते हैं? To and fro motion. और इसी को मेरे प्यारे बच्चों बोलते हैं ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं इसको? ऑसिलेशन। क्या बोलते हैं? ऑसिलेशन। कि बार बार ऑसिलेट होता है। कभी तुम लोग, अ, अ, मार्केट गए हो, कपड़े खरीदने गए हो, कभी एक चीज पसंद आ जाती है, फिर बोलते हैं और दिखाओ। लड़कियां ज़्यादातर बोलती हैं और दिखाइए, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है ये, और दिखाइए, मुझे कपड़े अच्छे नहीं लग रहे हैं। अच्छा, अब जैसे ही उनने वो देखा, एक टॉप उनको पसंद आ गया या एक फ्रॉक पसंद आ गई या एक सूट पसंद आ गया, फिर उन्होंने कहा और दिखाओ, अगला दिखाया, वो भी पसंद आ गया। अब सुनो, ये दोनों यहां रखे हैं। अब जो मोहतरमा जो कपड़े चूज कर रही होगी ना, उसको पापा ने पहले ही कह दिया इन दोनों में से एक ही दिलाऊंगा। अब पता है लड़की क्या करेगी, ये भी अच्छा है यार, ये भी अच्छा है यार, मुझे पापा दोनों दिला दो ना, ये भी अच्छा है, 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 ये भी अच्छा है। वो आ कहते तू तो कुछ मत ले, दूसरा देख एक और जो इन दोनों से अच्छा निकले। फिर लड़की कोशिश करती है ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, नहीं दिख रहा है सर, नहीं दिख रहा है, एक घंटा निकाल दिया बाबा, मज़ा ही नहीं आया। तो उस motion को जब बच्चे, खास कर से हमारी लड़कियां और लड़के लोग, तो मम्मी कहती है ये पहन लो बेटा अच्छा लगता है मेरा राजा बेटा, हाँ मम्मी के सही कह रही है ना। अब आजकल जब तुम लोग बड़ी क्लास में आ गए, नाइन्थ क्लास में, है ना, तो अभी बाल वाल बिल्कुल हेयर ड्रायर जेल वेल सब लगता है, भाई के तो बाल स्ट्रेट भी हो जाते हैं कभी कभी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या होता है, चौथा क्या होता है, रोटेटरी, रोटेटरी motion, बहुत प्यारा रोटेटरी motion. मेरे प्यारे बच्चों, रोटेटरी motion आपने सुना होगा। रोटेशन क्या होता है, जैसे हम आपको है ना सिक्का, जैसे आपने कॉइन लिया उसको घुमा दिया, अब उसके मजे ले रहे हो, क्या देख रहे हो उसको। <laughs> कभी हम बोर होते ना तो ऐसे ही करते थे, घुमाया, अब गिलास, पानी का गिलास खाली हो गया, पड़ा हुआ था, गिर गया, हमने ऐसे घुमाया, उसके मजे लेते हैं। छोटे बच्चों को कितना मजा आता है <laughs> उसको फिर रोकने की कोशिश करते हैं छोटे बच्चे, तो उसको बोलते हैं रोटेटरी। और एक और होता है जो मैंने अभी आपको बताया था, सन। अब देखो क्या हुआ, जब मैंने सर्कुलर motion बताया तो सर्कल बनाया, लेकिन अगर मैं इलेप्टिकल बनाता हूं और सन यहाँ होता है और अर्थ यहाँ होता है, तो इसको हम बोलते हैं रिवॉल्यूशन। क्या बोलते हैं इसको? रिवॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? तो एक और है रिवॉल्यूशन। और इसके पहले वाले वीडियो में भी मैंने आपको क्या बताया था, एक और motion होता है जिसका नाम है प्रोजेक्टाइल। क्या बोलते हैं इसको? Projectile motion. अब आपने सुना नहीं होगा इसका नाम अभी तक, लेकिन आपने इसको यूज बहुत किया होगा। बताते हैं इसके, इसके पहले वाले लेक्चर में भी आपको मैंने बताया इसके बारे में, फिर भी बता देता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात मुझको वैसे भी नहीं होती है। कि मान लीजिए कि एक बंदा खड़ा हुआ है और इस बंदे के पास एक गेंद है, इसकी आंखें बंद क्यों है सर? चलो ठीक है, बंद नहीं है, खोल देते हैं, ठीक है। इसके पास एक बॉल है जो इस बंदे के पास उसने फेंकी, ठीक है, दोनों बंदे खेल रहे हैं आपस में, बेहतरीन। अच्छा, आँखें बनाने के बाद थोड़ा, थोड़ा सा अपीलिंग हो जाता है ना इमोजी। हाँ, अब इस बॉल को इसने फेंका तो ये बॉल इसके पास, ए भैया कैसे जाएगी, ऐसे थोड़ी जाएगी, हाँ ऐसे जाएगी, ऐसे फेंको, ये आई। तो ये जो फेंका है, जो ये motion किया है, इस पूरे motion को क्या बोलते हैं? Projectile motion. इसकी बात तुम क्लास इलेवेंथ में करोगे बहुत खूबसूरत तरीके से, और मैं ही तुमको बता दूँगा, डरना नहीं, ठीक है। इतना समझ में आया? मिटा दूँ पक्का? चलिए अब बच्चों motion में और आगे फिजिकल क्वांटिटीज को हम लोगों को डिराइव करना है, तो और कौन-कौन से फिजिकल क्वांटिटीज को डिराइव किया वो देखो। सबसे पहली चीज तो भैया एक बंदा था वो था ए, और एक बंदा था वो था बी। नहीं बेटा ये दोनों बंदे नहीं थे, ये दोनों पॉइंट्स थे। अब एक बंदा था ये, इस बंदे को मैंने बोला कि भैया तुझे ए से बी जाना है, क्या करना है तुझे, ए से बी जाना है, क्या करना है, ए से बी जाना है। तो ये उसकी फर्स्ट पोजीशन थी और ये उसकी सेकंड पोजीशन थी, ये उसकी फर्स्ट पोजीशन थी और ये उसकी सेकंड पोजीशन थी। तो पहली पोजीशन में ये बंदा यहाँ था और दूसरे कुछ समय बाद मैंने देखा तो ये बंदा कहाँ पहुँच गया। अभी देखो जैसे थोड़ी देर पहले आप घर पे थे, अब कहाँ आ गए, मेरे पास आ गए, फिर क्या होगा, थोड़ी देर बाद वापस घर चले जाओगे, ऐसा होगा ना। तो क्या आपकी पोजीशन चेंज हो रही है? और एक बहुत खूबसूरत चीज है जो आपके पास होती है सबके पास, बारह छः तीन नौ एक दो चार पाँच सात आठ दस ग्यारह, क्या है ये? घड़ी। ये कभी नहीं रुकती। अरे ये तो रुक जाती है, लेकिन जो असल टाइम है वो कभी नहीं रुकता। यानी एक चीज और चल रही होती बैकग्राउंड में जब तुम इधर से उधर जा रहे होते हो, जिसका नाम क्या है? टाइम। यार ये कभी रुकता है क्या? एक बात बताओ कि क्या धरती घूमना बंद कर देगी सबके लिए? नहीं करेगी। जब धरती घूमना बंद नहीं करेगी तो 24 घंटे तो होंगे ही होंगे एक दिन में। और एक दिन में अगर 24 घंटे होंगे, क्योंकि सर्कुलर एक रोटेशन कंप्लीट करने में अर्थ को कितना घंटा लगता है? 24 घंटा लगता है। यानी टाइम तो चलेगा ही चलेगा। टाइम चलेगा कि नहीं चलेगा? और अगर टाइम पैरेलली इसके साथ चल रहा है, यानी ये अपनी पोजीशन भी चेंज कर रही है विद रिस्पेक्ट टू अरे बोल दो यार, अरे विद रिस्पेक्ट टू टाइम।
Another respect. Time.
जब वो पोजीशन को चेंज कर रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, कौन? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट पोजीशन को चेंज कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी दो फिजिकल चीजें हमारे पास आई या दो फिजिकल क्वांटिटीज हमने डिफाइन करी। तो पहली जो फिजिकल क्वांटिटी जो इस motion के अंदर आपको चाहिए उसका नाम था मेरे प्यारे बच्चों, था सबसे पहला डिस्टेंस। क्या बोला हमने? डिस्टेंस। अब सुनो सुनो डिस्टेंस का मतलब क्या होता है, सुन लो। ये बंदा गया और ये कुछ ऐसे पहुँचा, फिर इसको दोबारा भेजा तो बंदा ऐसा गया, फिर इसको तिबारा भेजा तो ये बंदा ऐसा गया, फिर किसी एक बार भेजा तो ये पहले ऐसे गया फिर ऐसे गया, बहुत बार इसको भेजा। तो 100% इसने कुछ टाइम लिया होगा यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ पहुँचने में, या पूरा समय लिया होगा यहाँ पूरा पाथ कवर करने में। तो इसको हम बोलते थे एक्चुअल रास्ता। क्या बोलते थे? एक्चुअल रास्ता। फर्स्ट पोजीशन से सेकंड पोजीशन जाने में जो उसने एक्चुअल रास्ता इस्तेमाल किया, किसने? इसी बंदे ने। क्या करा? पहले तो गया ऐसे, फिर गया ऐसे, फिर गया ऐसे, फिर गया ऐसे, तो चार अलग-अलग रास्तों से ये गया। तो हमने कहा इतने टाइम में, जितने भी टाइम में इसने डिस्टेंस कवर किया, आहा डिस्टेंस आ गया। अब सुनो, जितने भी टाइम में इसने एक्चुअल पाथ कवर किया है उस पाथ की लेंथ को क्या कहा? क्या कहा भैया? डिस्टेंस। क्या बोला? यानी distance is nothing but the length of actual path covered by any object is called distance. और टाइम तो मेरे प्यारे बच्चों चल ही रहा है, टाइम तो चल ही रहा है। अब मैंने कहा ये ए पॉइंट है और बी पॉइंट है। मैंने क्या कहा? ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है। किसी बच्चे को बुलाया, मैंने कहा ए और बी पॉइंट को जोड़ दो। तो एक बहुत समझदार व्यक्ति आया जिसने कुछ इस तरह से जोड़ दिया, जिसने कुछ इस ए और बी पॉइंट को किस तरह से जोड़ा, इस तरह से। और एक और शरारती बच्चा था, एक तो समझदार था, एक बहुत समझदार था, बहुत अच्छा पढ़ता था, और एक बहुत शरारती था, नमित जैसा। उसको बोला ए और बी को जोड़ दो। अभी मैं इसको हटा रहा हूं, है ना। अब नमित भाई ने क्या करा, सुनो पूरी बातें सुनना, मजा आ जाएगा तुमको। नमित भाई ने क्या करा, सुन लो नमित भाई की। नमित भाई ने ए और बी पॉइंट को जब जोड़ा तो उनने कुछ ए और बी को कुछ इस तरह से जोड़ा। अब ये मैं तुम्हें पूरी दोनों कहानी सुना रहा हूं। वो जो सीधा बच्चा था ना, उसने पूछा मैडम से, ma'am may I go to toilet? तो मैडम ने कहा जाओ। तो वो इस क्लास से निकला, कहाँ गया? टॉयलेट, और वापस आ गया होगा हंड्रेड परसेंट। अब नमित ने सवाल पूछा, ma'am may I go to toilet? भाई मैडम ने बोल दिया बेचारा गरीब है, आ रही होगी, है ना नमित, जाओ। नमित भाई कौन सी क्लास में? नाइन्थ ए, नाइन्थ ए अभी ए। भाई सबसे पहले गए नाइन्थ बी, कौन पढ़ा रहा है? फिर गए टेंथ, कौन पढ़ा रहा है? अरे बच्चे मस्ती कर रहे हैं। फिर यहां कौन पढ़ा रहा है? फिर इलेवेंथ, फिर नीचे चौकीदार के पास ही चलेगा, भैया कैसे हो, सब बढ़िया, एंजॉय। फिर उधर गए, इधर गए, सब जगह घूम के पूरे स्कूल को नाप लिया और ये भी पता लग लिया कि पूरी स्कूल की स्ट्रेंथ कितनी आई है, टीचर सहित स्टूडेंट, पूरा कैलकुलेट कर लिया भाई ने। उसके बाद भी इनको चैन नहीं पड़ी, तो इनने पहले यहाँ वॉश बेसिन में जाके हाथ धोए, फिर सूसू करी, फिर वापस हाथ धोए। फिर एक दीदी आई इनको बुलाने, बेटा वो पीरियड खत्म हो गया, दूसरा लगने लग गया, आ जाओ पढ़ लो। फिर गए घर, आ एंजॉय। वॉशरूम नहीं आ रहे थे, इनको घूमना था, एक्चुअली घूमना नहीं था। आप सुनो, जो बच्चा सीधा था उसने कैसा पाथ लिया? जो बच्चा सीधा था उसने कैसा पाथ लिया? एकदम सीधा। समझो इसको, जो बच्चा सीधा था उसने कैसा पाथ लिया? सीधा। और जो बच्चा टेढ़ा आड़ा था उसने कैसा पाथ लिया? बिल्कुल आड़ा टेढ़ा ही पाथ लिया, जैसा वो नेचर रखता है। इस आड़े टेढ़े पाथ की एक्चुअल लेंथ डिस्टेंस कहलाई, लेकिन दो पॉइंट के बीच का सीधा पाथ कहलाया डिस्प्लेसमेंट। क्या कहलाया? अब सुनो कितनी खूबसूरत बात नजर आई यहां पर मुझे।
हर बंदा आज की स्थिति में शॉर्टकट देखने का सोचता है कि शॉर्टकट मिल जाए मुझे तो जिंदगी में शॉर्टकट। क्या नमित ने वॉशरूम जाने के लिए शॉर्टकट इस्तेमाल किया था, लॉन्ग कट इस्तेमाल किया था? लेकिन भाई को टाइम बचाना था दूसरे वाले जो सीधा बच्चा था, तो उसने क्या लिया, शॉर्टकट, गया वापस सीधा सीधा वॉशरूम, सीधा वापस क्लास। तो ये जो दो पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो भी shortest, the shortest distance between the two points is called displacement. बहुत खूबसूरत, इतना उतार लो। तो बच्चों अब डिस्टेंस समझ में आ गया और डिस्प्लेसमेंट समझ में आ गया। अब खूबसूरत बात यह थी कि इसी डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में कुछ डिफरेंस भी थे। बताऊं डिफरेंस, बता दूं difference between distance and displacement. लेकिन उसके पहले एक छोटी-छोटी मगर मोटी बातें मैं बताना चाहता हूं आपको। हमारी फिजिक्स के अंदर, हमारी फिजिक्स के अंदर two types of, two types of क्या होती हैं बच्चों? फिजिकल, फिजिकल क्वांटिटी होती है। कितनी टाइप्स की होती हैं? जल्दी बोल दो, कितने प्रकार की होती हैं? दो। कौन कौन सी होती हैं वो बता रहा हूं, I hope तुमको नहीं पता होगा। दो प्रकार की फिजिकल क्वांटिटीज हमारे पास होती है। एक को बोलते हैं स्केलार, स्केलार फिजिकल क्वांटिटी, और मेरे प्यारे बच्चों एक को बोलते हैं वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी। अब आप बोलोगे सर ये क्या है, क्या स्केलर क्या वेक्टर? मेरा एक सवाल है, क्या लिखा है मैंने? ये 5 किलोमीटर तुम लोग सोच सकते हो क्या हो सकता है? कोई सोच सकते हो कि 5 किलोमीटर क्या हो सकता है? सोच सकते हैं ना, कुछ, कुछ, <clears throat> कुछ डिस्टेंस हो सकता है या लेंथ हो सकती है ना, किसी बड़ी चीज की या छोटी चीज की?
डिस्टेंस बड़ी।
बड़ी चीज की, बहुत बढ़िया, बड़ी चीज की या छोटी चीज की? बड़ी चीज की, है ना। अच्छा बेटा 5 सेंटीमीटर सोच सकते हो क्या हो सकता है? यह भी एक प्रकार की लेंथ तो है, लेकिन ये थोड़ी छोटी चीज की लेंथ हो सकती है। मैंने कहा 5 किलोग्राम, क्या बोला मैंने? 5 किलोग्राम। मेरे प्यारे बच्चों, क्या ये किसी की लेंथ हो सकती है? तो क्या होगा ये? क्या होगा? वेट, या ये किसी चीज का मास हो सकता है। क्या ये लेंथ हो सकती है? तो तुमने कैसे पता लगाया? ये 5 तो यहां भी था और यहां भी था, तो तुमने पता कैसे लगाया?
जो किलोमीटर है वो।
इसके पीछे लिखा हुआ था किलोमीटर और इसके पीछे क्या लिखा हुआ था? किलोग्राम। किलोग्राम और किलोमीटर क्या है बच्चों? किलोग्राम और किलोमीटर होती हैं यूनिट्स। क्या होती हैं? किसकी? उन्हीं फिजिकल क्वांटिटी की। किनकी? उन्हीं फिजिकल क्वांटिटी की। क्या होती हैं? यूनिट्स। इनको पीछे जो लगते हैं इनको क्या बोलते हैं? यूनिट्स। और इसको क्या बोलते हैं? कुछ पता है? इसको बोलते हैं, 5 जो लिखा हुआ है इसको बोलते हैं न्यूमेरिकल। क्या बोलते हैं? न्यूमेरिकल वैल्यू। क्या बोलते हैं बच्चों? Numerical value. और इसी न्यूमेरिकल वैल्यू का और अच्छा खूबसूरत नाम है मैग्नीट्यूड। क्या बोलते हैं? मैग्नीट्यूड। यानी एक फिजिकल क्वांटिटी के पास, एक फिजिकल क्वांटिटी के पास यहां पर जो है वो मैग्नीट्यूड भी है और उसकी यूनिट भी है। अभी उसके पास मैग्नीट्यूड है और यूनिट है, और यूनिट से समझ में आता है, यूनिट यह बताती है, यूनिट यह बताती है कि फिजिकल क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी कौन सी है। समझ में आया? देखो अभी तुमने कहा कि सर ये लेंथ थी और ये मास था, तुमने किसको देख के बताया? तुमने यूनिट को देख के बताया ना बच्चों कि ये लेंथ है और ये मास है। अभी बता देता हूं, एक चीज और बताऊं, एक चीज और, 5 सेकेंड बताओ क्या है? टाइम है। अरे 5 सेकेंड में आ रहा हूं। अब किसी ने बोल दिया भाई कितनी देर में आ रहा है? भाई बस 5 किलोमीटर में आ रहा हूं। तो तुम बोलोगे ना पागल है तो, अरे 5 किलोमीटर क्यों बोल रहे हो? अरे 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 सॉरी सॉरी, 5 केजी में आ रहा हूं। भाई कितनी देर में? अरे 5 लीटर में आ रहा हूं, टेंशन क्यों ले रहे हो?
अब एक बात बताओ कि क्या वो इंफॉर्मेशन करेक्ट थी? क्यों? क्योंकि यूनिट सही टाइम पे सही यूनिट नहीं लगाई। यूनिट यही बताती कि कौन सी फिजिकल। अब तुम टाइम के बारे में बात कर रहे हो, लिख दो लीटर। भाई भाई बोलो, हाँ बोलो, बोलो भाई एक मिनट में, तुमको पता है एक मिनट में सिक्सटी लीटर होते। तुम बोलो अरे पागल है क्या, फिजिक्स नहीं आती तेरे को? अरे लीटर नहीं होते हैं बच्चे, किलोग्राम होता है। हैं? ये टाइम की यूनिट, ये मास की यूनिट, तुम दोनों को इक्वेट कर ही नहीं सकते। टाइम अलग चलता है और मास अलग भागता है। टाइम तो सर टाइम भागता है। तो एक मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं बच्चों? सिक्सटी सेकंड्स। अब सही है, क्योंकि सेकंड्स भी काय की यूनिट है टाइम की, और मिनट भी काय की यूनिट है टाइम की। अच्छा, ऐसे ही ऐसे ही लाइट ईयर काय की है? लाइट ईयर किसकी यूनिट है? टाइम की। ईयर लिखा हुआ है, है ना? ईयर तो टाइम ही है ना, बारह बारह महीने नहीं। लाइट ईयर यूनिट है डिस्टेंस की। काय की है? Distance travelled by light in one year. एक साल में जितना डिस्टेंस लाइट ट्रेवल करती है वो होता है light year, one light year. खैर हमें अभी ध्यान नहीं जाना। तो बच्चों एक फिजिकल क्वांटिटी के पास यूनिट भी होती है और उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू होती है। न्यूमेरिकल वैल्यू को क्या बोलते हैं? मैग्नीट्यूड। और यूनिट को तो यूनिट ही बोलते हैं। वो बताती है कौन कि कौन सी हमारे पास फिजिकल क्वांटिटी है। ठीक है, सबको आया समझ में कि नहीं आया? जल्दी बताओ। अब क्या होता है, कुछ ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज भी होती हैं जिनके पास डायरेक्शन भी होता है, जिनके पास डायरेक्शन भी होता है, जिनके पास डायरेक्शन भी होता है। कुछ ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज भी होती है जिनके पास डायरेक्शन भी होता है मैग्नीट्यूड के साथ साथ। जिन फिजिकल क्वांटिटीज के पास डायरेक्शन भी हो और मैग्नीट्यूड भी हो, उन फिजिकल क्वांटिटीज को क्या बोलते हैं? Vector physical quantities. और जिन फिजिकल में केवल मैग्नीट्यूड हो उनको क्या बोलते हैं? Scalar physical quantities. जल्दी से उतार लो।